Welcome to SSC Made Easy. सभी गवर्नमेंट जॉब एस्पायरेंट्स के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है, चाहे आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, रेलवे की, RRB या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन की। 3 lakh से भी ज़्यादा वैकेंसीज अनाउंस की जा सकती हैं और 3 lakh तो खाली एक डिपार्टमेंट के एक कमीशन की बात कर रहा हूँ, लेकिन अलग-अलग कमीशन में कई सारी वैकेंसीज अनाउंस की जा सकती है नियर फ्यूचर। और सीईटी से रिलेटेड भी आप सभी को एक इंपॉर्टेंट अपडेट देनी है, इसका सीईटी से भी कनेक्शन है। लेकिन उसके पहले एक छोटी सी अपडेट है कि अनअकैडमी पर जितने भी सब्सक्रिप्शन प्लान हैं उनके प्राइस बहुत ही जल्द बढ़ने वाले हैं। मान लीजिए कि 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन प्लान अभी 6500 में आपको पड़ रहा है, तो 10% का इंक्रीज हो जाएगा कुछ देर में, कुछ दिनों में, और वो हो जाएगा 7150। तो 10% इंक्रीज हो उसके पहले आप सब्सक्रिप्शन प्लान लेना चाहते हैं तो आपको 10% कम में मिलेगा। इसके अलावा 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा आपको S S C E G ten इस रेफरल कोड को यूज करने पर। दूसरी अपडेट है कि अनअकैडमी ने आप सभी की हाई डिमांड पर government exam test series launch की है, जो कि 26 तारीख को, 26 मार्च को कंडक्ट कराई जाएगी, जो कि बिल्कुल ही फ्री है। और बैंक एग्जाम, एसएससी एग्जाम और रेलवे एग्जाम तीनों एग्जामिनेशन के लिए ये कंडक्ट कराई जाएगी। आपको लिंक दिया नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर क्लिक करके एनरोल कर लीजिए और कोई भी सब्सक्रिप्शन प्लान लेने के लिए यूज़ कीजिए referral code S S C E G ten. अगर हम बात करें गवर्नमेंट जॉब वैकेंसीज की, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ डेटा बताता हूँ कि उस डेटा के बाद मैं आपको चीज़ें बताऊँगा। सबसे पहले अगर हम 2017-2018 की बात करें तो 2017-18 में रेलवे ने टोटल दो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग 1,27,573 वैकेंसीज निकाले थे, जिसको रेलवे ने कंप्लीट करा दिया, मतलब उन लोगों को ज्वाइनिंग दे दी है। और अब आता है वर्ष 2018-19। वर्ष 2018-19 में रेलवे ने टोटल 8 नोटिफिकेशन निकाले और टोटल 8 नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग 1,66,712 वैकेंसीज अनाउंस की गई, जिसमें से मात्र और मात्र अभी 25,999 वैकेंसीज ही पूर्ण की गई हैं। मतलब 1,66,712 वैकेंसीज में से मात्र और मात्र 25,999, मतलब करीब छः छब्बीस हज़ार वैकेंसीज की भर्ती प्रक्रिया को ही पूरा किया गया है। इसके अलावा अभी भी 1,40,713 वैकेंसीज का कंप्लीट होना बाकी है। 2018-19 की बात कर रहा हूँ मैं, 4 साल होने आ गए। और वहीं अगर 2019-20 की बात करें तो रेलवे ने एक भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया। 2020-21 की बात करें तो रेलवे की तरह यहाँ पर भी एक भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। और 2021-22 की बात करें तो अभी दिसंबर 2021 तक भी रेलवे ने कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। और अभी जो 2022 मार्च आ गया है, अभी तक भी रेलवे ने कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी किया है। मतलब कि लास्ट वैकेंसी थी 2018-19 की और उसकी भर्ती प्रक्रिया को अभी तक कंप्लीट नहीं कराया गया है। लेकिन एक जो डेटा निकल कर सामने आ रहा है उसके अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि रेलवे में 3 लाख वैकेंसीज अभी भी रिक्त है और जो उत्तर रेलवे है वहाँ पर सबसे ज़्यादा पद खाली हैं। और यहाँ पर पूरा डेटा दिया गया है कि किस किस तरीके से रेलवे में कौन-कौन से पद रिक्त हैं, कौन-कौन सी अपॉइंटमेंट पर लोग काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर प्रश्न सबसे बात सबसे बड़ा यही उठता है कि अगर देश में अन अनएम्प्लॉयमेंट रेट इतना ज़्यादा है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, और वे और दूसरी बात कि ऐसा है कि नहीं, ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट के पास एम्प्लॉयमेंट नहीं है, गवर्नमेंट के पास एम्प्लॉयमेंट है, पद रिक्त है, संख्या बल की कमी है डिपार्टमेंट पे, लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा है रेलवे डिपार्टमेंट पे या अलग-अलग एसएससी के डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट में, फिर भी पद रिक्त होने के बाद भी, अनएम्प्लॉयमेंट रेट एकदम हाई होने के बाद भी ये नोटिफिकेशन क्यों नहीं जारी किया जा रहा है कि इन सभी पदों को जल्द से जल्द भरा जाए। तो यहाँ पर ये आ, जो 3 लाख वैकेंसी पद खाली है मात्र रेलवे में खाली है, और जो अगर इनका नोटिफिकेशन आता है तो ये सीईटी के द्वारा भरी जाएंगी, इस बार ये रेलवे के द्वारा नहीं भरी जाएंगी। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको ये समझना होगा, अगर पद खाली है, अनएम्प्लॉयमेंट रेट एकदम हाई है, फिर भी गवर्नमेंट वैकेंसीज नहीं निकाल रही है, इसका कारण यह है कि गवर्नमेंट को पता है कि अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर उसको वोट नहीं दिया जाता है, उसको वोट दिया जाता है धर्म के ऊपर, मंदिर की राजनीति के ऊपर, मस्जिद की राजनीति के ऊपर, कश्मीर फाइल्स जैसी जो प्रोपागेंडा मूवी बना दी जाती हैं एक पक्ष को, आ, एक एक पॉलिटिकल पार्टी को फ़ायदा उठाने के लिए, जो कि पूरे के पूरे पहलुओं को नहीं दिखाया जाता है। वो 1990 में सरकार किसकी थी और ब्लेम किस पे किया जा रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं जो प्रोपागेंडा फैलाया जाता है, जो रियल इश्यूज है हमारे सोसाइटी में, एम्प्लॉयमेंट लेके, विकास के लेकर, डेवलपमेंट को लेकर, स्कूल, शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, इन सभी चीज़ों से ध्यान हटाने के लिए इस तरह का प्रोपेगेंडा समय समय पर फैलाया जाता है। तो इस तरह के प्रोपेगेंडा में आप ना आइए और आ, सरकार से सही सवाल पूछिए, सही तरीके से प्रेशराइज कीजिए, तो आपकी मांगें भी पूरी की जाएंगी। आपने देखा होगा कि पंजाब में आपकी गवर्नमेंट आई और आते हैं उन्होंने वैकेंसीज को अनाउंस कर दिया। जितने भी लोग जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम कर रहे थे उनको भी गवर्नमेंट मतलब उनको भी परमानेंट कर दिया गया। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं जो डेवलपमेंट वाली पॉलिटिक्स होती हैं। बाकी धर्म और राजनीति में मत उलझिए। उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आई होगी और आप भी सही डिमांड करेंगे, जिससे आपकी भी अनएम्प्लॉयमेंट और दूसरों की अनएम्प्लॉयमेंट खत्म होगी। Please like the video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।